प्री छात्रों आप देख सकते हैं कक्छा बरावी हिंदी का त्रमासिक परिछा सेट एक पूरा का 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 पूरा पहला प्रस्टन है सही विकल पर चुन कर लिखे जिया दोस्तों पहला प्रस्टन क्या है सही विकल पर चुन कर लिखे इसमें पहला क्वेस्टन क्या है दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कभी हतास हुआ दुखी क्यों इसमें चार ओप्सन दिये गए आप देख सकते ह इनका screen sort का लीजे, link description में आप जाकर check out कर सकते हैं, पूरे के पूरे पीडिया प्रवाइड करा दिये हैं दूसरा question है, किस राज, रस को रस राज कहा जाता है, करणो भक्ति स्रंगार या बाते सल ले इसी तरहे हमारा तीसरा question है, जो कि आपके screen पर सो रहे हैं दोस्तों, तीसरा question है बजार का जादू चढ़ने का अर्थ क्या होगा, आकरसक बस्ते हैं, उधार की बस्ते हैं, उपहार की बस्ते हैं, इसमें से कोई नहीं आप देख सकते हैं, इसमें चार option दिए गए हैं, इसी तरह हम बात करते हैं, अगले question की, तो अगला question जो कि आपके screen पर सो रहे हैं, बे विभिन सब्द जिनका सुरोत संस्क्रित नहीं है, भारा में ग्रामत छेतरों अदबत जनजातियों में बोली जाने वाली विभिन भा सा परिवारु कहराते हैं, विदेशी सब्द तकनीकी सब्द, छेतरी सब्द या निपात सब्द, इसमें भी चार option दिए गए हैं, इसी तरह हम बात करते हैं, question number 5, वे की, तो question number 5 है, सोधर बाबू, question number 5 है, सोधर बाबू, अपने आदर्स किसे मामते थे, तो पहला है, अप जुवाल नेट वाइट उप्यूकत सभी, इसी तरह हम बात करते हैं, question number 2 की, तो question number 2 देख लेगें, दोस्तों हम question number 2, खालिस थान है, इसमें पहला प्रसन है, भगतिकाल की प्रेम मारगी साखा में कभी dot dot है, इसका सही अंसर जैसी होगा, और दूसरा question है, पतंग की पतली क कद छोटा था, इसी तरह पाचवा question है, हालदार साहब अब भी नहीं समझ पाए, बाक में निपात सब्द है, एसोधर बाबु ने दबतर से लोटते हुई, रोज dot dot बिरला मंदिर जाने की रिती अपनाई, और next question है, दोस्तों संपायदी को अकबार की अवाज मानी जाती ह question number 3 है, आपके screen पर आप देख सकते हैं, सही जोड़ी बना का लिखिए, question number 3, सही जोड़ी बना का लिखिए, आत्म इधर question दिये गए हैं, इनका screen shot का लिजे, इसका answer भी आपके screen पर दिया गया है, आत्म परिचाय का होगा, मनोहर जोसी, महा काब का होगा, हरीरबंस से राय हुआ, तीन होते हैं, silver binding होती है, आठ, मुद्रित मादम की विशेसता कहलाईगी, तो मुद्रित मादम की विशेसता कहलाईगी सब्दों के स्थित, इसी तरह हम next question की बात करेंगें, next question ए, एक बाक की मुखत लिखिए, क्या नेक्स्ट क्वेस्चन क्या है एक बाकि में उप्ता लिखे पहला प्रसने कविता का उड़ना कौन नहीं जानता दूसरा क्वेस्चन है जहां कभी की सोभा ब्रदी अधार सब्द होआ कौन सा लंकार होता है तीसरा है गन्ये के पके हुए गाड़े रस को क्या कहा जाता है चूरण बेचने का काम कौन करता था पाचवा छेतरी सब्द लिखिये छटवा किसन अधा सोधरा को क्या कह कर बोलाते थे और सात्वा है डेड़ लाइन किसे कहते हैं इसका स्क्रीन सोट कर लिजी यह सत असत के प्रसन जो की आपके स्क्रीन पर सो रहे हैं पहला प्रसन है स लोकोपती का में कहाबत भी कहते हैं पाचवा है मनोहर सैंजोसी को सहित अकादमी पुरुसकार से सम्मानित किया गया अगला क्वेस्चन है कैमरे के सामने बैठे अपाहिच के सांसा दर्सकों को भी रुलाने की कोसिस होती है क्वेस्चन नमबर 6 की बात करेंगे दोस्तों तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटा फट सब्सक्राइब करके बैल आइकन का बटन प्रस कर लीजे जैसे ही में कोई नया वीडियो अप्लोड करूं तो आपको नोटिपिकेशन के रोप में प्राप्त हो जाए क्वेस्चन नमबर 6 देख लेंगे नई कविता के क्वेस्चन नमबर 7 तक क्वेस्चन नमबर 8 की बात करेंगे तो क्वेस्चन नमबर 8 है दो महात काब और उनके रचनाकारों के नाम लिखिए दो खंड काब वेवों उनके रचनाकारों के नाम लिखिए क्वेस्चन नमबर 9 की बात करेंगे तो क्वेस्चन नमबर 9 है विर निबंदकारों के दो-दो निबंद लिखिए क्वेस्चन नमर ग्यारा है लगान न चुकने पर जमीदार ने भक्तिन की क्या सजा दी बजार का जादू क्या हुए कैसे काम करता है क्वेस्चन नमर बारा लोकोप्ति और मुहबरे में अंतल लिखिए और इसके अत्वा का प्रस्ण है तकनीकी सब्द किसे कहते हैं उदारान सहीत समझाईए क्वेस्चन नमर तेरा की बात करते हैं तो क्वेस्चन नमर तेरा है सब्द युग में क्या है उदारान सहीत लिखिए इसके अत्वा का प्रस्ण है सब्द सक्ति के बारे में उधारान सहीत लिखिए Q14 एसोधर बाबू की चरिति की विसेशताएं लिखिए और इसके अत्वा का प्रस्ण है जोज खहानी की प्रमुक पातर की विसेशताएं लिखिए Q15 आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर सो रहा है एक अच्छे लेखन के लिए ध्यान देने वाले एउग बाते कौन-कौन सी है इसके अत्वा का प्रस्ण है पत्रकारी लेखन के वारे में लिखिए Q16 की बात करते हैं निमने लिखित बिंदों के अधार पारही बंस राय बच्चन और रगवी या रगवीर सहाय का सहित्तिक परिचा लिखिए दो रचनाय कलापच और सहित्तिमिस्थान लिखने है Q17 की बात करेंगे तो Q17 जो की आपके स्क्रीन पर सो रहा है निमने लिखित बिंदों के अधार पर महा देवी बर्मय एवं जैनेंद्र के सहित्तिक परिचे लिखे दो रचनाय भासा सहली सहित्तिमिस्थान Q18 की बात करेंगे तो Q18 जो की आपके स्क्रीन पर सो रहा है सो ठा चंद की उधारान सहित्ति परिवासा लिखिए Q19 की बात करेंगे तो Q19 में एक गड्यास दिया गया है आगे बढ़ रही है इसके ये कब्यास दिया गया है इसका भी प्रसुंतर दिया गया, question number 20 की बात करेंगे, question number 20 है, पद्यांस का भवार संदर्ब प्रसंग और ब्याक्ख्या कीजिए, तो यह दिया गया, इसको देख सकते हैं, इसको भी नीचे वाला दिभी देख लीजिए, इसी तरह में बात करते है question number 21 की, तो इसमें गद्या के संबंद सिकायत्री पत्र लिखिए, और इसके अत्वा का प्रस्न अपने नाना जी के गाउं में वापस आने वाले मधूर इसमरतियों को पत्र लिखिए, question number 23, जो की आपके स्कीन पर सो रहा है, question number 23, निल लिखित बिज्या, बिस्यों पर एक बिस्यों में रूप रेखा सहित निबंद लिखिए, स्वबलंबन भारती परवोक, अनन्द, स्वस्त का महत्त, सहित और समाज मेरे यादगर रेल यात्रा, दोस्तों आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगाऊ, तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, और यह वीडियो अ ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से कादी, मिलते हैं कैसे नएट आपको से इंट्रेस्टिंग वोड़ों जाता के लिए जैहिंद,